नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज़ पीआर, रियासना आपके साथ है। एक बहुत ही अच्छी खबर लेकर मैं हाजिर हूं। आपको बताएं कि आप लोगों को अगर सेना में भर्ती होने में इंटरेस्ट है, अगर आप काम करना चाहते हैं, अपने देश की सेवा करना चाहते हैं, तो ये खबर आपके लिए बहुत मायने रखती है। आपको बताएं कि सेना में नौकरी पाने वाले की चाहत रखने वाले युवा युवाओं के लिए यह खबर है कि आगामी 28 जनवरी से 8 फरवरी तक होने वाली सेना भर्ती रैली में आठ जिलों के नौजवानों को सेना में सेवा का मौका मिलेगा। इसको लेकर मुजफ्फरपुर स्थित आर्मी रिक्रूटमेंट सेंटर में तैयारी पूरी कर ली गई है। इसके लिए सभी जिलों में करीब पचास हजार युवकों ने आवेदन किया है। इन जिलों में मुजफ्फरपुर आता है, दरभंगा, सीतामढ़ी, शिवहर, पूर्वी चंपारण और पश्चिमी चंपारण के साथ साथ समस्तीपुर भी शामिल है और मधुबनी मैं बोलना भूल गई तो मधुबनी भी शामिल है। सेना ने बहाली प्रक्रिया का पूरा खाका अपनी वेबसाइट www.joinindianarmy.nic.in पर जारी कर दिया है। इस भर्ती रैली में 28 जनवरी के 30 से 30 जनवरी तक टेक्निकल पद के लिए दौड़ और अन्य जांच होंगे। उसके बाद 31 जनवरी से 5 फरवरी तक जीडी बहाली की प्रक्रिया शुरू की जाएगी। 6 से 8 फरवरी तक सोल्जर ट्रेडमैन की बहाली होगी और सेना में अभ्यर्थियों की सुविधा के लिए जिलावार दौड़ और शारीरिक जांच की तिथि निर्धारित की गई है। सेना द्वारा जारी प्रोग्राम के मुताबिक 28 जनवरी को सभी आठ जिलों से टेक्निकल पद के लिए तीन हजार नौ सौ अड़सठ अभ्यर्थी जांच में शामिल होंगे। 29 जनवरी को पूर्वी चंपारण और मधुबनी को छोड़कर अन्य छह जिलों में 5009 युवक बहाली में अपना भाग्य आजमाएंगे। 30 जनवरी को सभी आठ जिलों के सभी पाँच हजार तीन सौ चौंसठ आवेदक टेक्निकल पद के लिए जांच में शामिल होंगे और 31 जनवरी से जनरल ड्यूटी जीडी के लिए दौड़ होगा, जिसमें समस्तीपुर और शिवहर के 4641 आवेदकों को बुलाया गया है। 1 फरवरी को मुजफ्फरपुर 4360 आवेदक जीडी बहाली में शामिल होंगे और 2 फरवरी को मुजफ्फरपुर सीतामढ़ी के तीन हजार नौ सौ निन्यानवे आवेदक बहाली में शामिल होंगे। 3 फरवरी को दरभंगा और मधुबनी के युवकों की बहाली होगी। 4 फरवरी को पश्चिमी चंपारण के चार हजार आठ सौ बासठ आवेदक रैली में शामिल होंगे। 5 फरवरी को पूर्वी चंपारण के चार हजार आठ सौ उनतीस युवक भारतीय सेना में सेवा के लिए दौड़ लगाएंगे। 6 जनवरी को ट्रेड्समैन की बहाली होगी, जिसमें मुजफ्फरपुर, पश्चिमी चंपारण और शिवहर के चार हजार छह सौ निन्यानवे अभ्यर्थी भाग लेंगे। 7 फरवरी को मधुबनी, सीतामढ़ी और समस्तीपुर के ट्रेड्समैन के 3916 आवेदक हैं, बहाली में भाग लेंगे और 8 फरवरी को ट्रेड्समैन के लिए पश्चिमी चंपारण और दरभंगा के 3826 आवेदक बहाली में शामिल होंगे। सेना की ओर से कहा गया है कि इस बहाली में पूरी पारदर्शिता बरती बरती जाएगी और इसके अलावा किसी तरह की कोई गड़बड़ी नहीं होने दी जाएगी। साथ ही किसी भी आवेदक को किसी बिचौलिया या बाहरी के झांसे में आने की ज़रूरत नहीं है। बहाली प्रक्रिया में हमेशा यह बातें अब सुनिश्चित करनी पड़ रही है कि पारदर्शिता होगी और कोई भी गड़बड़ी नहीं होगी। इसका रीज़न हमारे आंखों के सामने है, क्योंकि हर परीक्षा, हर बहाली में जो धांधली होती है, इसको लेकर अब आगे आना ही पड़ता है और सफाई देनी ही पड़ती है। फिलहाल आज के इस वीडियो में इतना ही। हमने आपको सारे डिटेल्स बताए, सारे जिले के डिटेल्स बताए कि कहाँ कहाँ कैसे नियुक्ति की जानी है। तो बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए। NEWS PR के चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें, तमाम अपडेट्स हम आपको सबसे पहले पहुंचाएंगे। धन्यवाद।